तो दोस्तो मैं हूँ मित परमा चामुने रेल्टी से आपका स्वाकत करता हूँ फिर एक बार मेरे नए वीडियो में दोस्तो आज मैं आपके लिए 1BH के फ्लैट लेके आगे हूँ विने नगर में और इसका जो एरिया है 454 का इसका कार्पिट रेरा कार्पिट इसमें हमको म दूसरा एकर एरिए है 458 दूसरा 1 एरिए है 455 खेंच के इस पूर्पिट एरिया हमा पर मिलने वाला है कार्पिट एडिय और इसमें 2BH के हमको यहां पर मिलने वाला है 627 square feet का दोस्तों यह kitchen जो आप देख रहे हैं यह यह अधरीज हमको यहाँ पर मिलने वाला है with row balcony के साथ में हमको यहाँ पर मिलने वाला है with master bedroom और इसका जो position है यह 2024 में हमको मिलने वाला है 21 storage का यह tower रहेगा full check payment आपको यहां पर payment का scheme यहां पर हमको मिल जाने वाला है और amenities बात करो तो दोस्तों rooftop Paris amenities है यहां पर और kitchen आप देख सकते हैं देखें दोस्तों कितना अच्छा kitchen है एटेजी डम को यहां पर मिलने वाला है और balcony भी काफी अच्छी है यह दिखें common passage है यह हमारा आग गया common washroom अब देख सकते finishing देखें दोस्तों इसकी pricing भी दोस्तों इसका बहुत ही reasonable है और 21 storage का यह tower होने वाला है position उसका 2024 में हमको मिल जाएगा और यह आगे दो तो हमारा master bedroom इसमें भी हमको यहां पर balcony मिल जाती है दोस्तों यह project जो है यह meter road बिने नगर में आया हुआ है new project है और project काफी अच्छा है रेपुटेट बिल्डर है आपको कुछ टेंचन नेनी की जरूद नहीं है पर यह आपको यहां पर यहां पर बादर पा सकता है यह सेंपल प्रेटेट दोस्तों वाट आपको जो कीचन है बालकनी है और जो वाश्रूम जो है अटेजिट हमको यहां पर मिलने वाला है यह हमारा पर मास्टर बेडरूम का वाश्रूम है दोस्तों जिस किसी को भी फ्लैट विजिट करना है वो मेरे दिये गए नंबर पर मुझे कॉल करें या वाट्स अब करें काफी अच्छा प्रोजेक्ट है प्राइजिंग की बात करूं तो 64 lakhs all inclusive से स्टार्टिंग हो रहा है 64 lakhs all inclusive यहां पर आपको कुछ hidden charges नहीं देना है 64 lakhs all inclusive package में हमको यहां पर मिलने वाला है तो मुझे जलते जलब call कीजे और प्लेट बुक कीजे तब तक के लिए thank you thank you so much मैं आपको next video में मिलता हूं झाल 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 झाल